සූරාමේරය මජ්ජපම්මා ඩට්ඨාන වේරමණී සික්ඛාපදං සමාදියාමි. බුද්ධං සරණං।
दूसरा जो यहाँ भारत के अंदर अभी चल रहा है, खासतौर से 1956 के बाद में, 1956 में बाबा साहब ने अपनी सारी मूवमेंट का निचोड़ दिया। बाबा साहब से कोई इंटेलिजेंट आदमी भारत में क्या दुनिया में है नहीं, इसमें कोई शक नहीं है, क्योंकि अगर बाबा साहब के जो वंशज हैं, जो खानदानी हैं, अगर वो बहुत कंफर्टेबल जोन में होते, जो राजे महाराजे होते, खेती जमीन होती, पैसा व्यापार होता, सब कुछ होता, तो बाबा साहब आज गली गली में पुज रहे होते, बाबा साहब गली गली में फोटो लगा हुआ होता और व्यक्ति गली गली में उनको सैल्यूट कर रहा होता। पर चूँकि बाबा साहब के साथ में एक जाति का कलंक लगाया हुआ था, इसलिए उस कलंक से, उस काले रंग से जो उनकी रोशनी है उस पर धब्बा डालने की पूरी कोशिश की गई। पर सूरज कभी रुकता नहीं और छोटे मोटे धब्बों से परेशान होता नहीं। समय लग रहा है पर वो चीजें आ रही हैं। उन्होंने अपने जीवन की पूरी जिंदगी की जो मेहनत थी वो लास्ट में, क्योंकि जो भी आदमी हमारा उम्र के हिसाब से बढ़ता है या जितने भी लोग यहाँ बैठे हैं 170, ये भी जब उम्र के हिसाब से बढ़ते जा रहे हैं तो ये पाएँगे कि पिछली बातें बेकार थी, अब जो एक्सपीरियंस हुआ है वो ज्यादा अच्छा है। 10 साल बाद फिर ये लोग कहेंगे कि नहीं, जो 2022 में एक्सपीरियंस था उसके बजाय 2032 में जो एक्सपीरियंस है वो ज्यादा अच्छा है। जैसे जैसे अनुभव का ज्ञान बढ़ता जाता है, आदमी समझदार होता जाता है, और जैसे जैसे समझदार होता है वैसे वैसे वो उन लोगों को सिखाता जाता है कि पिछली बातों में मत जाना, उसमें टाइम ज्यादा लगेगा, ये सार है, ये इसका सेंस है, इस पे जाओ, ये बात अर्थपूर्ण है, इसको तुम कर लोगे तो सारा काम हो जाएगा। बाबा साहब Ambedkar ने अपनी पूरी जिंदगी की पढ़ाई और पूरे जिंदगी का अनुभव और पूरे जिंदगी का जो एक्सपीरियंस था और मेहनत थी, उसको 22 जो प्रतिज्ञा है उसमें डाल के और सीधा सीधा कह दिया कि आँख बंद करके बुद्ध की राह पे चलो, प्रबुद्ध भारत बनाओ और धम्मिक हो जाओ और buddhist हो जाओ। और वो एक वहाँ पर जो सैंपल है उसको करके गए, जितना वो कर सकते थे किए, उसके बाद वो चले गए। हमारे लोगों ने जो दिखा है, जो दीक्षा है, जो धर्म में वो आए हैं, किसी ने उसको धर्मांतरण कहना शुरू कर दिया, किसी ने उसको धर्म परिवर्तन कहना शुरू कर दिया, किसी ने उसको कन्वर्जन कहना शुरू कर दिया, किसी ने उसको इसको कंपेरेटिव बना दिया। कंपेरेटिव मतलब और जो लोगों के धर्म हैं उनके मुकाबले में हमारा धर्म कहाँ है, तो कंपेरेटिव हो गया। किसी ने इसको राजनीतिक इस्तेमाल करना शुरू कर दिया, तुम्हारा भी धर्म है हमारा भी धर्म है, आओ धर्म से धर्म को टकराएँ। कोई धर्म से धर्म को टकराता है, कोई धर्म से धर्म को। किसी ने इसको सेंसस में लाना शुरू कर दिया कि तुम्हारी संख्या कितनी है, हमारी संख्या कितनी है, आओ देखें। किसी ने इसका कानून बनवाना शुरू कर दिया कि भाई हमारा कानून नहीं है और तुम्हारा कानून है, ये हमारा धर्म है, इसका कानून होना चाहिए, नियम होना चाहिए। किसी ने इसके बायोलॉजी बना, बनाने के लिए हर चीज शुरू कर दी। जितने भी लोग हैं सबने अलग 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 इसमें कुछ ना कुछ अपना नाम करने के लिए या जो उनको समझ में आया उसके हिसाब से वो करने लगे।
और ये साल दर साल दिखा होने लगी, क्योंकि नागपुर तो हमारा सेंटर है और नागपुर पर तो सब लोग अपनी जितनी भी कृतज्ञता है, कतईता है, जो ऑब्लिगेशन है, उसको वहाँ पर होमेज पे करने के लिए आते हैं, अपनी कृतज्ञता देने के लिए आते हैं, धन्यवाद करने आते हैं, शुक्रिया अदा करने आते हैं बाबा साहब Ambedkar का और भगवान बुद्ध का और अपने महापुरुषों का। और वहाँ लाखों की संख्या में आते हैं, बीस बीस लाख लोग आते हैं। इसलिए वहाँ दीक्षाएँ लगातार चलती रहती हैं, पूरे साल वहाँ दीक्षाएँ चलती रहती हैं, जो दीक्षाएँ होती रहती हैं, ओबीसी लोग भी लेते हैं आजकल, और जो एसटी लोग हैं वो भी वहाँ ले रहे हैं। वो एक केंद्र बन चुका है, सेंटर बन चुका है। पर भारत में दो तरह की दीक्षाएँ चलती हैं, एक धम्म की दीक्षा जो बाबा साहब ने सिखाई और बाबा साहब ने दी, और एक राजनीति की दीक्षा जो बाबा साहब ने नहीं दी, पर हमारे राजनीतिक लोगों ने उसको कंपैरेटिव यानी तुलनात्मक रूप से जीतने के लिए और लोगों से राजनीतिक इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। तो दो तरह की दीक्षाओं में अंतर समझो आप। दरअसल एक धम्म की दीक्षा है जो बाबा साहब ने दी है अपने आप को पूरी तरह से बदलने के लिए, अपने नए जीवन के लिए, और दूसरी राजनीतिक दीक्षा है जो राजनीतिक माइलेज के लिए, जो राजनीतिक अचीवमेंट के लिए, राजनीति के औहदे को प्राप्त करने के लिए की जा रही है, कंपैरेटिव तुलनात्मक, यानी तुम्हारे भी धर्म और हमारा भी धर्म, आओ लड़ाते हैं दोनों को। जो बाबा साहब की धम्म दीक्षा है वो बिल्कुल साइलेंट है, वो बिल्कुल चुप है, यानी कि वो बुद्ध की तरह है, वो धीरे धीरे चलती रह जाती है, चुपचाप चलती है, शांति से चलती है और भिक्खुओं के द्वारा चलती है। उसको भिक्खु आगे प्रमोट करते हैं और उसमें बंदा खुद आता है, यानी कि व्यक्ति खुद आता है कि मेरे को धम्म की दीक्षा लेनी है। वहां ओबीसी, एसटी वगैरह लोग सारे खुद आते हैं, उनको कोई इन्विटेशन नहीं करता, उनको ये नहीं कहता कि आओ भाई बीस लाख की हम दीक्षा करेंगे और तुम भी सब आ जाओ, ऐसा नहीं होता। वो खुद आते हैं, भिक्खु से याचना करते हैं, पुरानी तरह से हमको दीक्षा लेनी है, अपनी मर्जी से लेते हैं, बुद्ध के धर्म के नियम जानते हैं, उनका पालन करते हैं, और दीक्षा देने वाला उनके साथ में लगातार विनय बताता है, यानी भिक्खु उनके टच में रहता है और बाद के नियम भी उनको बताता रहता है, तुम्हारा शादी ऐसे होनी है, तुम्हारा विवाह ऐसे होना, जितना जानता है उसके हिसाब से बताता है, या जितने लोग जानते हैं, जो संस्कार जान चुके हैं, वो फॉलो करते हैं, बताते हैं। वो बुद्ध विहार भी आता है, बुद्ध विहार भी जाता है। एक चैन सिस्टम बनता है मूवमेंट का जो साइलेंटली चलता है और बुद्ध विहारों से अटैच रह जाते हैं। इसके जो लाभ और हानि होते हैं वो व्यक्तिगत होते हैं और पारिवारिक होते हैं। यानी ये जो धम्म की जो दीक्षा बाबा साहब ने दी है, ये व्यक्तिगत और पारिवारिक जीवन को सुधारने के लिए और नए जीवन को अंगीकार करने के लिए धम्म की दीक्षा दी है। पर इसका राजनीतिक दीक्षा में कैसे चेंज हो गया? राजनीतिक दीक्षा शोर मचाकर होती है, इसमें नेता आगे होता है, भिक्खु पीछे होता है। इसके अंदर बेशुमार खर्चा होता है, बहुत इसमें खर्चा होता है, इसमें दावतें होती हैं, खर्चा होता है, वो सब समाज से आता है। इसमें राजनीतिक जो धर्म के प्रतिद्वंदी है उनको ललकारा जाता है, हमारी इतनी दिखा, हमारी इतनी दिखा, हमारी इतनी।
इसका कोई फॉलोअप नहीं होता। बस एक बार हाथ उठा, दिखा हुई, और वो दिखा भी बड़े सिंपल तरीके से होती है, उसमें वो याचना नहीं करता, बस दिखा हुई, हाथ उठाया, गले में फीता बांधा और उसके बाद में वो चले जाते हैं खाना खा के। इसका कोई रिकॉर्ड भी नहीं होता, कोई फॉलोअप भी नहीं होता। इसका जो लाभ है वो व्यक्तिगत नहीं है, इसका लाभ राजनीतिक है। लाभ दोनों है, क्योंकि जैसा समय है वैसा करना चाहिए, इसलिए राजनीतिक धम्म से टकराने के लिए राजनीतिक है। तो धम्म की जो दिखा है वो दो तरह की है, इसको आप ध्यान रखें, और कहाँ लाभ आपको कैसा लेना है, कहाँ लाभ इसका कैसा नहीं लेना है, ये आप जानें। बाबा साहब के इस मूवमेंट को पढ़ने के बाद में यहाँ 2001 के अंदर दिल्ली में दिखा हुई, उसमें हम भी शामिल थे। तब तक हमें ये नहीं पता था कि धम्म की दिखा अलग होती है और राजनीतिक दिखा अलग होती है। वो राजनीतिक दिखा हुई, वहां भी लोग आए, उन्होंने सर मुंडाए, आके उन्होंने काम किया, उसके बाद उनका आता पता नहीं। उसके बाद उन लोगों ने कोई दोबारा दिखा नहीं कराई, कोई धम्म का कार्यक्रम नहीं कराया, कोई भिक्षुओं का उन्होंने संगति नहीं कराई, कोई भिक्षुओं को बुलाया नहीं, कोई उनके पास रिकॉर्ड नहीं, कोई सेंसस नहीं, कोई कार्यक्रम उसके बाद धम्म का हुआ ही नहीं। बस 2001 में कोई स्टंट हुआ, एक इवेंट हुआ जो राजनीतिक था, वो चारों तरफ गूंजा, चारों तरफ फैला, पर उसके बाद आज तक ये, ये नहीं पता कि वो काम आगे कितना बढ़ा कितना नहीं। ये राजनीतिक दिखा की सबसे बड़ी बी-, बीमारी और बुराई है कि वन टाइम इवेंट होता है, उसके बाद में जिन्होंने दिखा ली उनके नाम पते एड्रेस तक भी फॉलो नहीं होते, उनको कोई किताब नहीं जाती, उनकी कोई ट्रेनिंग नहीं होती। भारत में जितनी दिखाएं होती हैं, हर साल दिखाएं होती हैं, खासतौर से दो बार होती हैं, एक तो 14 अक्टूबर को, क्योंकि 1956 में जो धम्म विजय दशमी थी, अशोक विजय दशमी थी, उस अशोक विजय दशमी वाले दिन तारीख 14 अक्टूबर थी। तो नॉर्थ के अंदर जो लोग हैं वो दशहरा को ना मना के, दशमी को ना मना के 14 अक्टूबर को मनाते हैं, 14 अक्टूबर करते हैं, क्योंकि यहाँ झगड़े होने के चांस रहते हैं। पर महाराष्ट्र के अंदर, साउथ के अंदर दशहरे वाले दिन ही होती है, क्योंकि वहां जागृति बहुत ज्यादा हो गई है। इसलिए दो, दो डेट डेट होती हैं, उन डेट पे वही लोग जो पहले से दिखे थे वही आते हैं, जो पहले से buddhist है वही आते हैं, और वो सारे सारे फिर उठा के दिखा लेते हैं। इससे क्या हो रहा है, भ्रम पैदा हो रहा है। जो दीक्षित लोग हैं उनकी संख्या स्टेगनेशन आ गया, एक रुकावट आ गई है। कोई भी दिखा देने वाला ये नहीं कहता, राजनीतिक दिखा वाला खासतौर से, अरे भाई जो दीक्षित लोग हैं वो एक साइड में आ जाओ, जो नए लोग हैं उनकी दिखा होगी और उनकी मर्जी पहले पूछी जाए। दरअसल दिखा का जो राजनीतिकरण हो रहा है उससे दिखा को नुकसान हो रहा है, यानी दीक्षा को नुकसान हो रहा है। हमको ये नहीं पता चल रहा कि हर साल कितनी दीक्षाएं हो रही हैं, कितनी नहीं हो रही हैं। इसलिए जितने भी जो धम्मिक लोग हैं, खासतौर से जो भारतीय बौद्ध महासभा के लोग हैं, एक भारतीय बौद्ध महासभा नंबर 2, भारतीय बौद्ध महासभा नंबर 3, या जितने भी भिक्षुओं ने जो मठ खोल रखे हैं, चाहे वो हरियाणा के हैं, चाहे वो महाराष्ट्र के हैं, चाहे वो मध्य प्रदेश के हैं, चाहे वो उत्तर प्रदेश के हैं, चाहे वो दिल्ली के हैं, या जो ऐसी संस्थाएं हैं जो धम्म का काम कर रही हैं, जो नए नए लोग आ रहे हैं, उन सबसे समण संघ ये निवेदन करता है, ये अपील करता है कि धम्म को बचाइए और धम्म को रूटीन में लेके आइए। धम्म का एक सेंट्रल रजिस्टर बनाइए, एक सेंट्रल रजिस्ट्रेशन नंबर बनाइए। आप गवर्नमेंट के ऊपर डिपेंड मत रहिए। इतने सारे बुद्ध विहारों को जोड़िए, इन सारे जितने buddhist लोग हैं उनको जोड़िए, फिर आप साइलेंट रूप से दीक्षा का काम कीजिए। आप राजनीतिक रूप से करते हैं कोई बात नहीं, दोनों का फायदा है, कम से कम दीक्षा का नाम जाता है। पर राजनीतिक दीक्षा से राजनीतिक लाभ लाभ होता है, वो तो आप राजनीति से सीधे भी कर सकते हैं। जो धम्म की दीक्षा बाबा साहब ने बताई है उससे पूरे परिवार को, पूरे जीवन को लाभ होता है। इसलिए इस लाभ के लिए आप लोग काम करें और पूरे सिस्टम को एक बनाएं। अगर आप पूरे सिस्टम को एक नहीं बनाते हैं तो आज जैसे लखनऊ के अंदर दीक्षा हुई है और वहां भंते ने बाईस प्रतिज्ञाएं भी दी हैं, वहां ओबीसी काफी संख्या में लोग आए हैं, कुछ वो लोग आए जो पहले से दीक्षित हैं, अब उनका कोई रिकॉर्ड नहीं, कोई रजिस्ट्रेशन नहीं, कोई मेंटर नहीं। सपोज अगर उन्होंने बना भी लिया, माना उन्होंने बना भी लिया, तो उसको पूरे देश से जोड़ना चाहिए। वो पूरे देश से जोड़ने का सिस्टम नहीं है। जब तक पूरे देश से दीक्षाओं का और बुद्धिस्टों का और धार्मिक लोगों का जोड़ने का सिस्टम नहीं होगा, ना राजनीतिक दीक्षा का फायदा होगा और ना ही बाबा साहब की धम्म दीक्षा का फायदा होगा। ढोल ज्यादा बजेगा पर इसका परिणाम कुछ नहीं आएगा। इसलिए समण संघ में तो खैर अभी टाइम लगेगा, क्योंकि समण संघ बहुत ही से काम कर रहा है और काम करने वालों की कमी है। अभी तो जुड़ने जोड़ने का काम चल रहा है। कभी ऐसा प्रस्ताव आया कि ये दीक्षित लोग हैं या जो ऐसे लोग हैं, इन सबका कोई रजिस्टर बने, उस समय देखेंगे। पर अभी जो लोग काम कर रहे हैं अगर वो करें तो समण संघ उसमें उनके साथ उनकी सहायता भी करे, क्योंकि सेंसस बनना और जानकारी होना अपने अधिकार लेने की पहली सीढ़ी है। जब तक आप सरकार को ये नहीं बताओगे कि आप पांच करोड़ दीक्षित हो गए, सरकार आपको क्या देगी? सरकार तो ये मानती है कि पूरे भारत में तीन चार लाख दीक्षित लोग हैं, buddhist लोग हैं, उनका क्या करोगे? पचासी लाख के करीब आंकड़ा है जो कि पिछले दस साल में घट गया है। तो सरकार तो ये मानती है कि दिखाएं कितनी हो पर लोग घट रहे हैं, और आप कह रहे हो कि चारों तरफ दिखाएं हो रही हैं और शोर मच रहा है, तो आपकी बात में सरकार की बात में अंतर है। अगर संविधान से लाभ लेना है तो आपको संख्या दिखानी पड़ेगी, और सरकार आपकी काउंटिंग नहीं कराएगी, सरकार नहीं गिनेगी, सरकार किसी की नहीं कराती, आपको खुद अपना सिस्टम डेवलप करना पड़ेगा। इसलिए हर एक व्यक्ति जो यहाँ सुन रहा है और जो धम्मिक है, वो इनसे निवेदन करे कि एक सेंट्रल सिस्टम बनाए, एक संघ बनाए, एक संघ में आए, एक संघ में रहें। जब तक हम एक संघ में नहीं आएंगे और संघ के अधीन होकर काम नहीं करेंगे, संघ में काम नहीं करेंगे, ये सेंट्रल सिस्टम बनने वाला है नहीं। क्योंकि हर एक भिक्खु, हर एक संस्था अपना अपना काम कर रही है, धम्म का काम कोई नहीं कर रहा। इसलिए धम्म बढ़ेगा नहीं, व्यक्ति बढ़ेंगे, धम्म नीचे होता चला जाएगा। और जिस दिन धम्म डूबेगा उस दिन व्यक्ति भी साथ अपने साथ खींच लेगा और सारे व्यक्ति भी डूब जाएंगे। इसलिए जिंदा रहना है तो संघ के रूप में काम करना है, और अगर मरना है तो फिर अलग-अलग काम करना है, क्योंकि धम्म भी तभी बचाता है जब संघं शरणं गच्छामि होती है। जिनकी संघं शरणं गच्छामि नहीं होती, वो कितनी दीक्षाएं कर लें, उनकी दीक्षा का कोई भी फायदा कहीं भी नहीं होने वाला है। धन्यवाद। संघ नमामि। आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Dhammam saranam gacchami.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammam saranam gacchami.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saranam gacchami.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchami.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saranam gacchami.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saranam gacchami.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saranam gacchami.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
तृतीयंपि धम्मं शरणं गच्छामि।
तृतीयम्पि धम्मं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि संघं शरणं गच्छामि।
तृतीयम्पि सङ्घं शरणं गच्छामि।
साधु साधु साधु।